आज का हमारा topic conversion of solid from one shape to another है और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू टॉपिक है conversion of solid from one shape to another.
आज का करते हैं।
तो इसमें कोई ऑब्जेक्ट है जो कोई भी शेप में है, सपोज कि कोई ऑब्जेक्ट क्यूबॉइड शेप में है, उसको हम मेल्ट करके या प्रोसेस करके उसका शेप चेंज करते हैं। सपोज कि उसको छोटे छोटे स्पीयर में कन्वर्ट कर देते हैं, तो ये जो छोटे स्पीयर है उसकी रेडियस आपको फाइंड आउट करना है, और अगर रेडियस आपको दिए हुए तो कितने स्पीयर होंगे वो फाइंड आउट करना है। तो ये भी आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो यहाँ पे दूसरा एग्जांपल है, ये सिलेंडर है। अभी सिलेंडर को मेल्ट करके हमने कोन बना दिया। अभी कितने कोन बनेंगे? एक सिलेंडर को मेल्ट करके कोन कितने बन सकते हैं? सपोज कि वो कोन एक ही बना है तो उसकी हाइट क्या होगी, उसकी रेडियस क्या होगी, वो आपको फाइंड आउट करना है, तो आप फाइंड आउट कर सकते हो। अभी देखो यहाँ पे ये जो बीकर दिया हुआ है उसका जो पानी है वो एक क्यूब लाइक स्ट्रक्चर वेसल है उसमें फिलअप करते हैं। तो आपको ये फाइंड आउट करना कि ये जो क्यूब लाइक स्ट्रक्चर है उसकी साइड क्या होगी। सपोज के बीकर का पानी है वो छोटे सिलेंडर में डाल दिया, तो छोटे सिलेंडर में हम डालते हैं तो उसकी हाइट क्या होगी, वाटर लेवल या लिक्विड का लेवल की हाइट क्या होगी। तो इस टाइप के क्वेश्चन हम सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन वन दिया हुआ है, a metallic sphere of radius 4.2 centimetre is melted and recast into shape of the cylinder of radius 6 centimetre, find the height of the cylinder. अभी यहाँ पे क्या है कि कोई एक मेटालिक स्फीयर है उसको कन्वर्ट कर दिया सिलेंडर में, ओके, इस, इस टाइप का सिलेंडर में कन्वर्ट कर दिया है। ओके, तो स्फीयर को सिलेंडर में कन्वर्ट करते हो, यहाँ पे सिलेंडर की रेडियस कितनी है, सिक्स सेंटीमीटर। ओके, और आपको क्या फाइंड आउट करना है, हाइट फाइंड आउट करना है, एच। आपको स्फीयर की रेडियस कितनी दी हुई है, तो स्फीयर की रेडियस 4.2 सेंटीमीटर दी हुई है। अभी देखो ये स्फीयर और सिलेंडर दोनों का वॉल्यूम सेम है क्योंकि उसको ही रिकास्ट किया हुआ है, उसमें से कुछ डाला भी नहीं है, कुछ निकाला भी नहीं है, सिर्फ शेप चेंज किया है। अभी शेप चेंज करने से वॉल्यूम चेंज नहीं होता, वॉल्यूम वही का वही रहता है। तो आपको कंपेयर करना है कि स्फीयर का वॉल्यूम और सिलेंडर का वॉल्यूम। तो जब आप कंपैरिजन करोगे तो उसमें एच पी, एच पैरामीटर है, आप देख सकते हो वो एच पैरामीटर आपको नहीं दिया हुआ है, हाइट। तो कंपैरिजन से आप हाइट फाइंड आउट कर सकते हो।
अभी आपको वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला होना चाहिए, वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर का फॉर्मूला होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो दोनों का वॉल्यूम कंपेयर किया है, ओके, क्योंकि शेप चेंज होने से वॉल्यूम चेंज नहीं होता, वॉल्यूम एज इट इज रहता है यहाँ पे। अभी अब देखो स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, four by three par, four by three pi R cube, और सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। ओके, ये दोनों वॉल्यूम है। अभी दोनों की रेडियस अलग अलग है, देखो एक की आर वन है, एक की are to है, क्योंकि दोनों की रेडियस अलग है। आर वन है वो कितना है, फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, और are to क्या है, सिलेंडर की रेडियस जो सिक्स सेंटीमीटर है। तो दोनों की रेडियस अलग है, इसलिए आर वन और are to दिया है। अभी इसको कंपेयर करो तो यहाँ पे कंपेयर करना है और आपको हाइट फाइंड आउट करनी है, रेडियस दी हुई है, सभी वैल्यू पुट कर दी। बाद में आपको क्या करना है, ये जो पाई और सिक्स स्क्वायर ये कहाँ पे जाएगा, डिनोमीटर पे चला जाएगा। ओके, अभी सिक्स का स्क्वायर क्या होगा, थर्टी सिक्स होगा। ओके, और यहाँ पे four by three pi four point two उसका क्या है, cube divide pi thirty six, six का square thirty six equal to H. अभी देखो आप यहाँ पे पाई और पाई कैंसिल, ओके, अभी क्या बचा है, four by three, four point two का क्यूब और डिनोमिनेटर में थर्टी सिक्स और यहाँ पे इक्वल टू एच। ओके, तो एच की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। बाद में आपको यहाँ पे फोर, फोर पॉइंट टू को एक्सपांड किया तो उसको थ्री टाइम्स लिख दिया है। देखो अभी आपको कैंसलेशन करना है, फोर वन जा नाइन फोर जा, इस तरह से आप कर सकते हो। ओके, बाद में नाइन, अ, थ्री थ्री जा, थ्री थ्री जा और वन पॉइंट फोर थ्री जा फोर पॉइंट टू। ओके, थ्री वन जा फोर पॉइंट टू उसको वन पॉइंट फोर हो जाएगा, वन पॉइंट फोर थ्री जा फोर पॉइंट टू, थ्री वन जा यहाँ पे भी वन पॉइंट फोर आ जाएगा, यानी वन पॉइंट फोर का क्या करना होगा, क्यूब, तो वन पॉइंट फोर का क्या होगा, यहाँ पे क्यूब आ गया। अभी उसका क्यूब टू पॉइंट सेवन फोर है, तो हाइट आपको सिलेंडर की क्या मिली, टू पॉइंट सेवन फोर। तो इस तरह से आप हाइट फाइंड आउट कर सकते हो। अब metallic sphere of radius six centimetre, eight centimetre, ten centimetre respectively. अभी यहाँ पे तीन स्पीयर है, are melted to form a single solid sphere, form a radius of the resulting sphere. अभी छोटे तीन स्पीयर है, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे एक छोटा है, एक उससे भी बड़ा है और एक उससे भी बड़ा है। एक की रेडियस सिक्स है, एक की रेडियस एट है, एक की रेडियस टेन है, उसको मेल्ट कर दिया, तो उसको मेल्ट किया और उसको ऐड कर दिया और बाद में उसका बड़ा स्पीयर बना दिया। तीनों स्पीयर को मेल्ट करके मिक्स कर दिया और बड़ा स्पीयर बना, उसकी रेडियस आपको फाइंड आउट करनी है। ओके, अभी देखो मेल्ट किया, तीन में से एक स्पीयर बना दिया, तो यहाँ पे शेप चेंज होता है, वॉल्यूम वही का वही है, तो आपको वॉल्यूम कंपेयर करना है। तो आप तीन स्पीयर का वॉल्यूम इक्वल टू रिजल्टिंग, जो बड़ा स्पीयर है, रिजल्टिंग स्पीयर जो लास्ट में जो हमने बनाया स्पीयर, उसका वॉल्यूम दोनों सेम होना चाहिए। अभी सभी का radius R one, R two, R three तीनों स्पीयर का दे दिया और रिजल्टिंग, रिजल्टिंग स्पीयर की रेडियस आर रखी। ये आर की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, तो आपको स्पीयर का फॉर्मूला मालूम होना चाहिए। स्पीयर का फॉर्मूला क्या है, four by three pi R cube. अभी आपको यहाँ पे देखो, यहाँ पे फोर तीनों स्पीयर है, उस, उसमें देखो R one, R two, R three ये रेडियस है। अभी तीनों में फोर बाई थ्री पाई आता है तीनों में, तो फोर बाई थ्री पाई क्या कर दिया, कॉमन ले लिया। तो यहाँ पे देखो फोर बाई थ्री पाई यहाँ पे कॉमन ले लिया है। ओके, तो बाद में इसका क्यूब करके एडिशन करना है, पहले क्यूब करना है बाद में एडिशन करना है, और आपको इस आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी फोर बाई थ्री है, यहाँ पे भी फोर बाई थ्री है, तो ये डिनोमीटर में फोर बाई थ्री पाई आएगा, तो फोर बाई थ्री पाई और four by three pi cancel हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे बचेगा क्या, तो यहाँ पे आपको सिक्स का क्यूब प्लस एट का क्यूब प्लस टेन का क्यूब इक्वल टू आर का क्यूब, इतना बचेगा। अभी सिक्स का क्यूब क्या होता है, टू वन सिक्स, एट का क्यूब क्या होता है, फाइव वन टू, टेन का क्यूब क्या होता है, थाउजेंड। ओके, अभी सभी को एडिशन करो, एडिशन करके आपको क्या मिलेगा, वन सेवन टू एट। ओके, तो one seven two eight equal to R cube. Okay, तो ये जो आपको मिला आंसर, ये आर क्यूब यानी ये जो बड़ा स्पीयर है उसका रेडियस का क्यूब मिला है। अभी आपको रेडियस फाइंड आउट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, क्यूब रूट करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, क्यूब रूट। तो अगर आपको क्यूब रूट करोगे तो रेडियस मिल जाएगी। तो वन सेवन टू एट किसका क्यूब है, ट्वेल्व का क्यूब है, यानी रिजल्टिंग स्पीयर जो मिलेगा उसकी रेडियस ट्वेल्व होगी। अभी क्वेश्चन थ्री देखो, twenty metre deep well with diameter seven metre is dug and earth from digging is evenly spread out to form platform 12 meter by 14 meter. Find the height of the platform. अभी ये जो इसमें से जो मिट्टी निकली है उसको उसका प्लेटफॉर्म बनाया, तो वो क्यूबॉइड टाइप प्लेटफॉर्म बनाया, इस टाइप का, देखो इस टाइप का क्यूबॉइड टाइप प्लेटफॉर्म बना दिया है।
ओके, अभी आपको ये प्लेटफॉर्म बना है क्यूबॉइड टाइप, अभी जितनी मिट्टी निकली वो सभी स्प्रेड करके इस टाइप का प्लेटफॉर्म बना दिया है। उसका जो एक हमने लेंथ ब्रेथ दिया हुआ है, हाइट मालूम नहीं है। ओके, आपको हाइट फाइंड आउट करना है। आपको यहाँ पे लेंथ दिया हुआ है ट्वेंटी टू, ब्रेथ दिया हुआ है फोर्टीन, फोर्टीन ब्रेथ दिया हुआ है। ओके, आपको हाइट फाइंड आउट करना है। तो दोनों का वॉल्यूम सेम होगा, सिलिंडर ये जो वेल है उसका और ये जो प्लेटफॉर्म बनाया है उसका, दोनों का वॉल्यूम सेम होगा, क्योंकि इसमें सभी जो मिट्टी है, जितनी जो वेल की मिट्टी है उतनी उसने स्प्रेड की है, यानी दोनों का जो वॉल्यूम है अंदर की मिट्टी वो सेम है। तो आपको यहाँ पे वॉल्यूम कंपेयर करना है। तो सिलेंडर का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या है, पाई आर स्क्वायर एच, और क्यूबॉइड का L into B into H. अभी आपको रेडियस मालूम है, रेडियस यहाँ पे अभी देखो डायमीटर सेवन है तो रेडियस हाफ होगी यानी थ्री पॉइंट फाइव या सेवन बाई टू होगी। सिलेंडर की हाइट आपको यहाँ पे कितनी दी हुई है, ट्वेंटी मीटर, क्योंकि इतनी, इतनी डेप्थ है, डेप्थ यानी ये जो, अ, वेल है, वेल सिलेंडर शेप का है, ओके, उसकी डेप्थ यानी हाइट होगी, तो आपको हाइट ट्वेंटी मीटर होगी। ओके, आपको लेंथ दिया हुआ है ट्वेंटी टू मीटर, ब्रेथ दिया हुआ है फोर्टीन, आपको हाइट फाइंड आउट करना है, आपको एक ही पैरामीटर फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे देखिए ये फॉर्मूला है, ये जो वेल है सिलेंडर टाइप, ओके, तो pi R square H, area of platform क्या होगा ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन, अभी L into B into H आएगा ना, L into B into H, अभी एल इंटू बी यानी एरिया ऑफ प्लेटफॉर्म और मल्टीप्लाई एच। तो आप देखो यहाँ पे ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन, अभी एच फाइंड आउट करना है, और यहाँ पे सेवन बाई टू रेडियस और ट्वेंटी हाइट, हाइट यानी डेप्थनेस, वेल की डेप्थनेस। अभी इसको सॉल्व करो, यहाँ पे पाई की वैल्यू लेना है twenty two by seven, okay. अभी ये, ये जो आप ये ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन है ना, वो डिवाइड में आ जाएगा, और बाद में इसको सॉल्व करोगे ना तो आपको हाइट मिलेगी टू पॉइंट फाइव मीटर। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है। अभी यहाँ पे क्वेश्चन फोर देखो, a well of the diameter three metre is dug fourteen metre deep, the earth taken out it has been the spread evenly and around it the shape of the circular ring of width of the four meter from embankment, find the height of the embankment. अभी आपको इसकी हाइट फाइंड आउट करनी है। अभी देखो ये जो वेल है उसको डिगिंग किया, अंदर की मिट्टी निकाली, अंदर की मिट्टी निकाली और बाहर स्प्रेड कर दी, ये रिंग टाइप में स्प्रेड कर दी। तो ये जो, जो रिंग शेप है उसकी विड्थ फोर मीटर है। ओके, अभी देखो सिलेंडर का जो वॉल्यूम है, ये सिलेंडर शेप का, ओके, ये वेल का वॉल्यूम है सिलेंडर टाइप, इसका वॉल्यूम और बाहर जो मिट्टी उसने आसपास जो स्प्रेड कर दी, ओके, तो उसका जो वॉल्यूम दोनों सेम होगा। तो पहले सिलेंडर का वॉल्यूम फाइंड आउट करो, pi r square h, okay. अभी आपको ये ये रिंग का वॉल्यूम फाइंड आउट करना है, रिंग शेप का, सर्कुलर रिंग। तो उसमें किस तरह से करना पड़ेगा, तो ये जो बड़ा सिलेंडर है उसमें से छोटा सिलेंडर क्या कर दो, माइनस कर दो, ओके। तो बड़ा सिलेंडर का सपोज कि pi r one square h minus pi r two square h. अभी देखो हाइट तो दोनों की सेम है, बड़ा सिलेंडर, क्योंकि देखो आपको इतना ही हाइट लेना है, ओके। अंदर का जो सिलेंडर है उसमें से इतनी हाइट लेनी, अंदर का जो माल है ये इतना, वो माइनस करना होगा क्योंकि वो खाली है, ओके। तो अंदर का जो माल यहाँ का माइनस करना, तो इत, इस इतनी हाइट आपको लेनी है। तो हाइट तो दोनों की सेम है क्योंकि अंदर जो अंदर का जो सिलेंडर छोटा इतना है वो माइनस करना है, तो हाइट दोनों की सेम है, तो आपको पाई और एच कॉमन ले लेना, ओके। तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा pi h r one square minus r two square. इस टाइप का आपको रिंग का मिल जाएगा। रिंग में अंदर का सिलेंडर माइनस कर दो, ओके। पूरी पूरी हाइट नहीं लेनी है, इस सिलेंडर में पूरी अंदर का हाइट नहीं लेनी है, इतनी ही लेनी है क्योंकि आपको इतना ही माइनस करना है, ओके। क्योंकि ये जो बड़ा सिलेंडर है उसमें से इतना स्पेस खाली है, इसलिए इतना ही पूरी हाइट नहीं लेना। अभी देखो यहाँ पे इसी तरह से किया हुआ है, देखो are to square, यहाँ पे देखो बड़ा जो ब, बड़ी रेडियस are to ली है, छोटी रेडियस आर वन ली है, ओके। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे आर वन और are to क्या है, मैं आपको समझाऊं। यहाँ पे अंदर का जो सिलेंडर है उसकी डायमीटर थ्री मीटर है, तो उसकी जो रेडियस होगी अंदर का सिलेंडर की वो थ्री बाई टू या वन पॉइंट फाइव होगी, ओके। उसको हमने आर वन लिया है। और बाहर का जो सिलेंडर है, बाहर का जो ये, ओके, ये सेंटर से आप देखा जाए तो आपको देखो फोर मीटर विड्थ है और अंदर की जो रेडियस है वन पॉइंट फाइव है, यानी टोटल कितना हुआ five point five, five point five हुआ, ओके। तो आपको यहाँ पे ये जो आउटर, ये बाहर का सिलेंडर शेप है ये इतना है ना, वो फाइव पॉइंट फाइव है। तो फाइव पॉइंट फाइव यानी बड़ी रेडियस में से छोटी रेडियस माइनस करके आपको ये रिंग का करना है। तो अब यहाँ पे देखो are to square यानी बड़ी radius minus r one square, okay. और यहाँ पे आपको अंदर का जो सिलेंडर है ये अंदर, अंदर से जो मिट्टी निकाली हुई है वो मिट्टी जो निकाली है वो सिलेंडर की हाइट, उसकी जो मिट्टी बाहर नि, निकाल दी और स्प्रेड कर दी है। और इसकी एच वन तो इसकी एच टू रखनी है, इसकी हाइट क्या करनी है एच टू, ओके। तो यहाँ पे हाइट भी दो है, रेडियस भी दो है, तो आपको एच टू फाइंड आउट करना है। एच वन तो आपको मालूम है, यहाँ पे एच वन फोर्टीन मीटर है वो आपको मालूम है, ओके।
तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी है। यहाँ पे देखो 5.5 यानी क्या होता है, इलेवन बाई टू, और 1.5 यानी थ्री बाई टू, जो अंदर का रेडियस है, अंदर का छोटा सिलेंडर। अभी अभी देखो आपको एच फाइंड आउट करनी है, जो रिंग शेप का है उसका हाइट है, ये रिंग शेप का हाइट है। और यहाँ पे देखो अंदर का जो वेल है, ये वेल, उसकी हाइट जो है 14 है, ये ये 14 थी, ओके। और इसकी रेडियस है वो थ्री थ्री बाई टू यानी वन पॉइंट फाइव। सभी वैल्यू पुट कर दी। अभी आपको यहाँ पे पाई पाई कैंसिल हो जाएगा। और इसमें क्या होता है कि इसका स्क्वायर करो पहले, बाद में सब्ट्रैक्शन करो और बाद में ये डिनोमीटर में चला जाएगा, तो आपको हाइट मिल जाएगी, जो हाइट मिलेगी one point one two five, okay. तो इस तरह से आप एम्बैंकमेंट की हाइट फाइंड आउट कर सकते हो। अभी यहाँ पे देखो, a container shape like the right circular cylinder having diameter 12 centimeter and height 15 centimeter is full of ice cream. The ice cream is to be filled into the cone of height 12 centimeter, diameter 6 centimeter, having hemispherical shape on the top of. Find the number of uh, such cone which can be filled with the ice cream. अभी देखो एक बड़ा सिलेंडर है जो आइसक्रीम से भरा हुआ है, जिसकी हाइट 15 सेंटीमीटर है, डायमीटर डायमीटर 12 है, यानी रेडियस क्या होगी 6, उसकी रेडियस 6 है, हाइट जो है वो ट्वेल्व सेंटी फिफ्टीन सेंटीमीटर है। उसमें से आप कोन बना रहे हैं छोटे छोटे, कोन की जो डायमीटर है 6 सेंटीमीटर यानी रेडियस 3 सेंटीमीटर होगी। ये कोन है, ओके, उसकी रेडियस क्या है 3 सेंटीमीटर। ये 3 सेंटीमीटर क्यों है? क्योंकि डायमीटर कितना है यहाँ पे देखो दिया हुआ है डायमीटर 6 सेंटीमीटर, तो उसका हाफ क्या होगा 3 सेंटीमीटर। अभी कोन की हाइट कितनी है 12, यहाँ पे देखो कोन की हाइट 12 है, यहाँ यहाँ पे हाइट 12 कर दो। अभी उसके ऊपर हेमिस्फेरिकल है, ओके, तो अभी हेमिस्फेरिकल है यानी कि आपको ये जो सिलेंडर में से आइसक्रीम लेके कोन भरना है, तो कितने कोन बनेंगे, ओके। तो आपको देखो सिलेंडर का वॉल्यूम कोन के साथ कंपेयर करना है, पर यहाँ पे कोन छोटे छोटे हैं, तो मल्टीप्लाई क्या करना होगा एन, एन यानी नंबर ऑफ कोन। तो आपको number of cone find out करना है कि इस सिलेंडर में से 3 कोन भर सकते हो, 10 कोन भर सकते हो, तो आपको एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो दोनों का वॉल्यूम सेम होना चाहिए। Multiply number of cone, okay, cone का volume multiply N equal to cylinder का वॉल्यूम। अभी कोन का वॉल्यूम कैसे फाइंड आउट करोगे, तो यहाँ पे हेमिस्फीयर भी है और कोन भी है, तो ये जो आइसक्रीम का कोन है वो ऊपर हेमिस्फीयर है, तो हेमिस्फीयर को भी ऐड करना पड़ेगा। ये फुल जो फुल कोन है तो इसमें हेमिस्फीयर यानी का वॉल्यूम क्या होता है two by three pi r cube.
ओके, और ये जो नीचे का कोन है उसका क्या होगा, one by three pi r square h. Okay, दोनों का ऐड करोगे तो फुल कोन का मिल जाएगा। और यहाँ पे सिलेंडर की बात करें तो उसका क्या है, पाई आर स्क्वायर एच। तो इस तरह से आपको कंपेयर करना है। देखो यहाँ पे अभी आर वन एच वन क्यों दिया हुआ है, क्योंकि सिलेंडर की रेडियस और कोन की रेडियस दोनों सेम नहीं है। सिलेंडर की हाइट और कोन की हाइट वो भी सेम नहीं है, इसलिए यहाँ पे आर वन एच वन दिया हुआ है, जबकि कोन में जो नीचे का कोन है उसमें आर टू एच टू। ओके, अभी उसके ऊपर हेमिस्फीयर है two by three pi r cube. अभी देखो ये कोन है उसका हेमिस्फीयर और कोन, ये दोनों की रेडियस क्या होगी, कॉमन होगी, इसीलिए यहाँ पे आर टू दोनों में आर टू दिया हुआ है। आप देख सकते हो यहाँ पे दोनों में आर टू लिया हुआ है, कोन में और हेमिस्फीयर में, क्योंकि दोनों की रेडियस सेम है। ओके, जिसकी रेडियस सेम है तो वो वही का वही लेते हैं। अभी यहाँ पे आप देखो ये जो एच टू है वो कोन की हाइट है। ओके, अभी बहुत सारे कोन फिलअप करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो एन है तो नंबर ऑफ कोन, तो एन यानी नंबर ऑफ कोन, उसको मल्टीप्लाई करो तो टोटल वॉल्यूम मिलेगा। वो टोटल वॉल्यूम जो मिलेगा वो किसके बराबर होना चाहिए, तो जो आइसक्रीम का जो वेसल है सिलेंडर शेप उसके बराबर, यानी यहाँ पे पाई आर स्क्वायर एच के बराबर। अभी सभी वैल्यू पुट कर दो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो आर टू है, ओके, ये कौन की रेडियस है वो कितनी है, थ्री। ओके, बाद में एच टू वो कितना है, ट्वेल्व सेंटीमीटर। बाद में यहाँ पे आर टू वो भी थ्री। अभी यहाँ पे आर वन सिक्स और एच वन वो फिफ्टीन है शायद, देखो फिफ्टीन सिलेंडर का। ओके, तो इस तरह से आप वैल्यू फिलअप करो। अभी यहाँ पे देखिए कि पाई कॉमन ले लो। ओके, पाई कॉमन ले लिया तो पाई पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, पाई कॉमन ले लोगे तो। ओके, और बाद में आप यहाँ पे आर स्क्वायर है H one, R square H one यानी सिक्स स्क्वायर इंटू फिफ्टीन, और ये जो बाकी की ये, ये सब है वो डिनोमिनेटर में चला जाएगा, तो आपको एन की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ पे एन की वैल्यू मिल जाएगी, ये सब डिनोमिनेटर में आ गया। अभी इसको सॉल्व करो तो आपको आंसर मिलेगा एन इक्वल टू टेन। तो यहाँ पे एन इक्वल टू टेन यानी ten ice cream cone fill up कर सकते हो। अभी देखो क्वेश्चन सिक्स है, तो how many silver coins one point seven five centimetre in diameter and of the thickness is two M M must be melted to form cuboid of dimension 5.5 into 10 into 3.5 centimeter.
आपको बहुत सारे कोयन से उसको मेल्ट करना है और मेल्ट करके आपको क्यूबॉइड शेप में कन्वर्ट करना है। तो कितने कोइन की ज़रूरत पड़ेगी आपको कि आपको इस साइज़ का क्यूबॉइड मिल जाएगा, L into B into H. तो आपको वॉल्यूम कंपेयर करना है। अभी ये जो कोयन है उसका शेप कैसा है, सिलेंडर टाइप है। तो सिलेंडर टाइप शेप है तो यहाँ का फॉर्मूला क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, जिसमें रेडियस क्या होगी 1.75 है, वो डायमीटर है, तो 1.75 डिवाइड बाई 2 ये आपकी रेडियस होगी, हाइट 0.2 होगी। ओके, और यहाँ पे बहुत सारे कॉइन हमने लिए हैं, तो आपको multiply N into pi R square H, यानी एन नंबर ऑफ कॉइन लिए हैं, आपको एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। वो किसके बराबर होना चाहिए, तो क्यूबॉइड के बराबर, क्योंकि उसको क्यूबॉइड में कन्वर्ट कर दिया। क्यूबॉइड का वॉल्यूम दिया, पैरामीटर दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे L into B into H, यानी यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये लेंथ है, ये ब्रेथ है और ये हाइट है। ओके, बाद में कंपेयर करना है, बाद में आपको, अ, number of coins find out करना है। अभी देखो सभी की वैल्यू पुट कर दी। अभी ये, अभी देखो ये, ये पार्ट है ना वो डिवाइड में चला जाएगा, तो डिवाइड में चला जाएगा तो एन अकेला रह जाएगा। यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे एन अकेला है। ओके, ये सब डिवाइड में चला गया। तो आप बाद में कैंसिलेशन करोगे तो आपको 400 यानी 400 कॉइन को मेल्ट करोगे ना तब आप उस शेप का क्यूबॉइड बना सकते हो। बाद में क्वेश्चन 7 देखो, a cylindrical bucket 32 centimetre height with the radius of base 8 centimetre is filled with the sand. This bucket is empty on the ground and conical half of the sand is permanent. The height of the conical half is 24 centimeter. Find the radius and slant height of the half. अभी देखो कोई सिलेंडर में यहाँ पे दिया कि कोई बकेट है उसमें सैंड भरा हुआ है सिलेंडर शेप में, उसको उसकी जो सैंड है इधर पे डाल दी तो उसका कौन शेप में कन्वर्ट हो गया। अभी उसकी जो हाइट है वो 24 है, इसकी जो हाइट है वो 24 है और रेडियस आपको फाइंड आउट करनी है, ये यहाँ पे रेडियस फाइंड आउट करनी है और स्लांट हाइट, इसको हम स्लांट हाइट कहते हैं, उसको भी फाइंड आउट करना है। तो आपको देखो दोनों का वॉल्यूम सेम होगा क्योंकि जितनी सैंड बकेट में थी उतनी हेप में है, यानी दोनों का वॉल्यूम सेम है। तो आपको वॉल्यूम कंपेयर करना है। सिलेंडर का वॉल्यूम क्या है, पाई आर स्क्वायर एच, और कोन का क्या है, one by three pi R square H. अभी दोनों की रेडियस अलग अलग है। ओके, एक की दिए हुए दूसरे की हमको फाइंड आउट करनी है। तो आप देखिए यहाँ पे कंपैरिजन किया है। ओके, अभी दोनों की रेडियस अलग है, यानी आर वन और are to, height भी अलग है, तो एच वन और एच टू। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दोनों फॉर्मूला कंपेयर किया है। यहाँ पे सिलेंडर का वॉल्यूम और, अ, कोनिकल हेप यानी कोन का वॉल्यूम दोनों कंपेयर किया है। अभी सभी वैल्यू पुट कर दो, आपको कोन की रेडियस फाइंड आउट करनी है। बाकी कोन की हाइट 24 है, सिलेंडर जो है बकेट का, सिलेंडर शेप का बकेट, उसकी जो रेडियस 18 है, उसकी हाइट 32 है, वो आपको दिया हुआ है। आपको क्या करना है यहाँ पे, पाई पाई कैंसिल होगा और ये जो 24 है ना वो डिवाइड में चला जाएगा और बाद में आपको कैलकुलेशन करना है। तो आपको क्या मिलता है कि कैलकुलेशन करके आपको, अ, यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो कि R square equal to eighteen square multiply four ऐसा मिलता है। ओके, अभी आप इसको सोल्व करोगे तो आपको रेडियस मिलेगी थर्टी, अ, यहाँ पे टू आएगा, सॉरी यहाँ पे टू आएगा, इस टाइप का मिलेगा। अभी ये आपको रेडियस मिलेगी थर्टी सिक्स मिलेगी। ओके, बाद में आपको स्लांट हाइट फाइंड आउट करना है तो आपको देखो रेडियस का स्क्वायर और हाइट का स्क्वायर और बाद में उसका अंडर रूट। ओके, इसका फॉर्मूला है रेडियस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर और बाद में अंडर रूट, यानी पहले स्क्वायर करो, बाद में एडिशन करो, बाद में स्क्वायर रूट करो, तो आपको ट्वेल्व अंडर रूट थर्टीन मिलेगा। ओके, अभी यहाँ पे क्वेश्चन है water in canal six metre wide one point five metre deep is flowing with a speed of 10 kilometer per hour. How much area will be will it, uh, irrigate in the 30 minute if 8 centimeter standing water is needed? अभी आपको पहले ये देखना है कि हाफ आवर्स में कितना वाटर, अ, जो खेत है उसमें जा सकता है। तो आपको देखो 10 किलोमीटर पर आवर, अभी कैनाल है उसका शेप क्यूबॉइड टाइप होता है, तो यहाँ पे 6 मीटर वाइड है, यानी यहाँ पे देखो ये 6 मीटर वाइड और डीप यानी हाइट ये 1.5 मीटर है। अभी लेंथ आपको फाइंड आउट करनी है, तो हाफ हाफ आवर में लेंथ कितनी होगी, अभी 1 आवर में 10 किलोमीटर है तो हाफ आवर में 30 मिनट में मीन्स हाफ आवर यानी 5 किलोमीटर, तो लेंथ क्या होगी 5 किलोमीटर। ओके, तो L into B into H से इसका आपको, अ, वाटर का वॉल्यूम मिल जाएगा कि हाफ आवर में कितना वाटर, अ, खेत में आएगा। तो आपको यहाँ पे देखो कि जो खेत होता है उसका शेप, अ, इस तरह से, उसका एरिया जो होता है इस टाइप का होता है। तो जो area into H, area into H यानी आपको वॉल्यूम मिलेगा जो खेत में पानी भरा हुआ है। अभी आपको हाइट दी हुई है 8 सेंटीमीटर, आपको एरिया फाइंड आउट करना है। तो इसको आपको जो खेत में पानी है ए इंटू एच उसको कैनल का, कैनल का जो वॉल्यूम है उससे कंपेयर करना है। अभी कैनल का वॉल्यूम क्या है, L into B into H, तो इस तरह से आपको कंपैरिजन करके आपको एरिया फाइंड आउट करना है। तो आपको देख सकते हो यहाँ पे कैनल का वॉल्यूम जो मिला L into B into H से, वो फोर्टी फाइव थाउज़ेंड कैनाल का वॉल्यूम मिला है। ओके, अभी ये मीटर में मिला है, फोर्टी फाइव थाउजेंड कैनाल का वॉल्यूम मिला है L into B into H से। अभी ए इंटू एट, अभी देखो डिनोमिनेटर में हंड्रेड क्यों है, क्योंकि एट सेंटीमीटर में दिया हुआ है, इसको मीटर में कन्वर्ट करना है तो eight upon hundred metre. Okay, तो अगर इसको मीटर में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड हंड्रेड करना पड़ेगा, इसीलिए डिवाइड हंड्रेड किया है यहाँ पे। ओके, तो A into H equal to canal का, कैनाल का वॉल्यूम है वो कैनाल वॉल्यूम, जो पानी कैनाल से जितना आया हुआ है। ओके, हाफ आवर में, तो आपको एच डिवाइड में हो जाएगा, तो आपको ये एट है वो डिवाइड में जाएगा और हंड्रेड है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपको एरिया मिल जाएगा। तो यहाँ पे एरिया मिलता है फिफ्टी सिक्स थाउ-, यहाँ पे एरिया है five lakh sixty two thousand five hundred metre square area, तो उतने एरिया में आप पानी दे सकते हो। ओके, तो इस टाइप के बहुत इजी क्वेश्चन है। Thank you for watching my.
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल jaymin's Education को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाइए।